आज हम जर्मन की बात करते हैं, जर्मनी क्यों जाना चाहिए student visa के लिए। इस टाइम लास्ट ईयर से student visa का जो ग्रोथ रेट हुआ है Germany student visa अप्लाई करने के लिए 70% से ज़्यादा स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है, जो कि चॉइस में नंबर वन डेस्टिनेशन बन के आ रहा है। बिकॉज अगर आपने जर्मन लैंग्वेज की है बी टू लेवल तक तो आप फ्री एजुकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। लेकिन अगर आपने बी टू लेवल तक नहीं किया है और आप इंग्लिश मीडियम इंस्टीट्यूट्स या यूनिवर्सिटीज़ में जाना चाहते हो तो आप जो कमिंग इनटेक, सितंबर इनटेक सबसे बड़ा होता है, उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो, जो कि फ़ीस बहुत अफोर्डेबल है। लिविंग कॉस्ट का आपको पता ही है कि ब्लॉक अकाउंट खुलवाना है, eleven thousand two hundred eight का जो है ब्लॉक अकाउंट आपका खुलेगा और उसके बाद आपने जस्ट फ़ीस पे करनी है एंड आपको कोई एक्स्ट्रा फंड्स नहीं दिखाने हैं, कोई इनकम टैक्स रिटर्न्स या इनकम नहीं दिखानी है जो बाकी कंट्रीज़ में दिखानी पड़ती है। दूसरा एक प्लस पॉइंट और आ जाता है कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़, क्योंकि वहाँ के प्राइम मिनिस्टर ने आ, जो है खुद स्टूडेंट्स को इनवाइट किया है, इसीलिए इतना Study visa का वहाँ पे स्टूडेंट्स का जो ग्रोथ हुआ है। एक्यूट स्किल शॉर्टेज चल रही है। अब स्किल शॉर्टेज की बात करें तो टेक्निकल आईटी के जो हैं बच्चे, उनके लिए काफ़ी सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं। कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड, हेल्थ सर्विसेज के रिलेटेड, ये सारे आपके जो कोर्सेज हैं वो स्किल शॉर्टेज में आते हैं। तो आप वो ही कोर्सेज जर्मनी में लेना प्रेफर करिए जो स्किल शॉर्टेज में है। अदरवाइज जो स्किल शॉर्टेज में कोर्सेज नहीं है, जॉब्स उनके भी बहुत अवेलेबल हैं। क्योंकि जब भी कोई चीज़ चलती है, अगर वहाँ हॉस्पिटल्स बहुत हैं, डॉक्टर्स बहुत हैं या आपके आईटी के लोग बहुत हैं, तो उससे रिलेटेड बिजनेस की भी जॉब्स बहुत होंगी, सप्लाई चेन मैनेजमेंट की भी जॉब्स होंगी। इसीलिए आपका जर्मनी जो है इस टाइम नंबर वन डेस्टिनेशन बन के आ रहा है। दूसरा, काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ जो कि चाहे वो प्राइवेट हो लेकिन बहुत अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, और वो उन एरियाज़ में बनी हुई हैं जहाँ पे कि इंडस्ट्रीज़ हैं। इंडस्ट्रीज़ होने से, क्योंकि यूनिवर्सिटी भी वहाँ है और इंडस्ट्रीज़ भी वहाँ है, तो वो जॉब चांसेस बहुत ज़्यादा आपको मिल जाती है। कुछ और पॉइंट्स जो है अट्रैक्शन देते हैं GERMANY STUDY VISA के लिए। EU Blue Card. अब EU Blue Card क्या है कि अगर आपका एक पर्टिकुलर लेवल पे अगर आपकी सैलरी आपको मिलती है, अब मैं डाटा आपको बताती हूँ कि 45,000 के आसपास जो अगर आपकी सैलरी है, जिसको अभी उन्होंने रिड्यूस करके 39,620 कर दिया, अगर ये आपकी सैलरी है तो आप EU Blue Card ले सकते हो। उसकी भी कुछ कंडीशंस होती हैं कि आपने EU Blue Card ले लिया और अगर जर्मन के आ, आपका लैंग्वेज का बी वन या बी टू तक किया है, बी वन तक भी आपको, तो वो ट्वेंटी वन मंथ्स में ही आपको पीआर मिल जाती है। मीन्स पढ़ाई ख़त्म करते ही आप पीआर अप्लाई कर सकते हो। लेकिन अगर आपने लैंग्वेज नहीं की है तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है, बट आप पढ़ाई ख़त्म करके EU Blue Card की हेल्प से जो है आप अपनी पीआर ले सकते हो। अगर आपके पास EU Blue Card है तो आप किसी और कंट्री में भी आपको जॉब मिल गई तो आपको उसको जो EU Blue Card है उसको स्विच ओवर उस कंट्री के लिए कर सकते हो। तो ये काफ़ी सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जो इसको GERMANY Study Visa को बहुत अट्रैक्टिव बनाते हैं। अब आप टेक्नोलॉजी में अगर बात करें, आप किसी मर्जी ब्रांड का नाम लीजिए, गाड़ियों में बीएमडब्ल्यू की बात कर लो, आप ओडी की बात कर लो, फॉक्सवैगन की बात कर लो, एंड then वो आपका जो है पोर्शे की बात कर लो, सारी जो ब्रांड्स हैं वो सारे जर्मनी मेड है। फार्मास्यूटिकल कंपनी में बायर कंपनी के आप देखो, इंटरनेशनल लेवल पे सबसे बड़ी कंपनी जो कि जर्मनी की है। कॉन्टिनेंटल टायर जर्मनी की कंपनी है, जो टायर की कंपनी है वर्ल्ड वाइड। तो जिस कंट्री की इकोनॉमी इतनी अच्छी होगी, इतनी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ होंगी, तो वहाँ जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। और स्किल शॉर्टेज इतनी ज़्यादा इस टाइम चल रही है कि किसी भी कंट्री के मुकाबले जर्मनी में जो है बच्चों को पार्ट टाइम वर्क परमिट में, जो कि 19.5 आवर आपको अलाउड है जब आप पढ़ रहे हो, तो उस समय आप जो है अच्छे वेजेस आपको मिल जाते हैं। और उसके बाद जैसे ही आपकी पढ़ाई ख़त्म होती है, आपको 18 मंथ्स का पोस्ट स्टडी वर्क परमिट मिलता है। उस 18 मंथ्स में भी आप स्किल शॉर्टेज के तहत फिर से अपना स्किल कैटेगरी में वीज़ा एक्सटेंड करा सकते हैं या वर्क परमिट ले सकते हैं। मेरे ख्याल आज की इन्फॉर्मेशन काफ़ी है। अगर आपको फिर भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए, जो स्क्रॉल पे नंबर चल रहा है, आप उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you so much.